हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Coding India में। दोस्तों, क्या आप भी full stack web development create करना चाहते हो, full stack web developer बनना चाहते हो? तो यहाँ पर हम लेकर आए हैं Django का tutorial जस्ट फॉर यू। इसके अंदर हम इस वेबसाइट की तरह हम बनाएंगे। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, बहुत सारा ऑटोमेटिक काम होगा। हम इसमें मैनुअली काम तो हम ज़्यादा कुछ करेंगे नहीं, सीधी सी बात है। इसमें हम देखेंगे जब हम पूरा tutorial हम बनाएंगे तो हम MySQL देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे Git and GitHub क्या होता है, बिकॉज वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है जब हम अपने वेबसाइट को डिप्लॉय करते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कैसे उसको डिप्लॉय करना है, फिर जब डिप्लॉय करने के बाद देखेंगे कैसे उसको मैनेज करना है, क्योंकि प्रोजेक्ट को मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम अपने लाइव वेबसाइट को मैनेज ना कर पाए तो उसको बनाने का तो कोई मतलब होगा नहीं, तो साथ-साथ में उसको मैनेज करना भी हम सीखेंगे। फिर साथ में उसके बाद हम देखेंगे कैसे किसी और वेबसाइट से, थर्ड पार्टी से हम अपने जो मीडिया फाइल्स हैं कैसे उसको शो करवाएंगे, ये सब हम देखेंगे। साथ में हम देखेंगे वर्चुअल इन्वायरमेंट क्या होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और नेक्स्ट स्क्रीन में हम देखते हैं मेरी वेबसाइट, जिसके हूबहू हम अपनी वेबसाइट क्रिएट करेंगे और सीखेंगे।
तो दोस्तों ये है एक सैम्पल वेबसाइट जो हम क्रिएट करेंगे। ये वेबसाइट मैंने अपने लिए बनाई है जिसको मैं पब्लिश कर दिया है, आप इसको असेस कर सकते हो। अब यही वेबसाइट इसके जैसा मिलता जुलता वेबसाइट हम बनाएंगे Django के थ्रू। तो जिसमें हमारे पास कुछ नैवबार है, हमारे पास नीचे ऑप्शंस हैं, इसमें हम ब्लॉग्स पढ़ सकते हैं। जैसे मैंने अगर इसके ब्लॉग्स के ऊपर क्लिक किया तो ये मेरे को ले जाएगा ब्लॉग्स के पेज पे। तो उसका भी इंटरफेस जो है बहुत ही डिज़ाइनिंग है। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये जैसे अगर देख लेते हैं name, step by step tutorial for coding your first HTML document. अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यही ब्लॉग आगे जाकर खुलेगा। ये ब्लॉग पेज खुल गया है मेरा उसका, आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। एंड अगर मैं बैक जाऊँ एंड कोई और ब्लॉग खोलता हूँ, जैसे उसको मैंने यहाँ पर प्लेलिस्ट टाइप बना के रखा हुआ है ब्लॉग्स को, तो अगर मैं कोई और खोल के देखता हूँ, जैसे मैंने python ओपन किया, python में मैंने अभी सिर्फ दो ही ब्लॉग डाले हैं, what is virtual environment and step by step guide for deploying Django project on Heroku. तो आप दोनों इसको असेस कर सकते हो। अगर मैं व्यू tutorial के ऊपर क्लिक करूँ तो यहाँ पर आपको वर्चुअल एनवायरनमेंट के बारे में क्या होता है एंड उसको कैसे एक्टिवेट करना है ये आप यहाँ पर देख सकते हो। आप कोड्स के ऊपर आओगे तो यहाँ पर मैंने कोड का प्लेलिस्ट भी बना के रखा हुआ है। एंड अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो जैसे मैं दिखाऊँ तो यहाँ पर साइड में उसका टॉपिक आ रहा है एंड उसके साइड में आ रहा है टाइम कन्वर्जर इन python. तो ये उसके कोड है। अगर मैं किसी और के ऊपर क्लिक करूँ तो जैसे हैकर रैंक प्लस माइनस के ऊपर मैंने क्लिक किया तो उसका कोड आ गया। अगर मैं स्टेयर केस के ऊपर क्लिक करता हूँ तो स्टेयर केस का प्रॉब्लम आ जाएगा, देखिए सोल्यूशन आ जाएगा। तो आप ये वेबसाइट हम बनाएंगे, इसके अंदर और भी एडवांस्ड फीचर डालेंगे क्योंकि मैं इसके ऊपर अभी काम कर रहा हूँ। तो जैसे जैसे इसके अंदर एडवांस फीचर ऐड होते जाएंगे वैसे वैसे हमारे प्लेलिस्ट के अंदर वो फीचर ऐड करता रहूँगा मैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम देखते हैं Django क्या है एंड उसको कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं और Django और नोड जेएस में which one is better and which one to choose.
तो दोस्तों अब देखते हैं Django. तो Django है क्या? जैसे मैंने पहले बात किया कि Django high level web framework है that encourage rapid development and clean programmatic design, जो किसी भी वेबसाइट को फटाफट रैपिडली इसको डेवलप करता है एंड जो इसकी डिजाइनिंग होती है वो क्लीन होती है और देखने में बहुत ही सुंदर होती है। बाकी डिजाइनिंग आपके ऊपर है, आप उसको कैसे बिल्ड करते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें तो हिस्ट्री ऑफ Django, तो Django की हिस्ट्री के बारे में हम देख लेते हैं। तो Django 2005 में आई थी मार्केट में, बट इसकी स्टार्टिंग 2003 में एक न्यूज़पेपर के एजेंसी में हुआ था जिसका नाम था लॉरेंस जर्नल वर्ल्ड न्यूज़पेपर। इस न्यूज़पेपर के एजेंसी में Django की स्टार्टिंग हुई थी। इसको रैपिड web development में इसको बनाया गया था। 2005 में मार्केट में आया। उसके बाद इसका नेम पड़ा था एक गिटारिस्ट जिसका नाम था जैज गिटारिस्ट Django रेनहार्ड। उसके बाद ये लोगों को इतना पसंद आया, इतना पसंद आया कि ये मार्केट में अडॉप्ट कर लिया गया और बहुत ही ज़्यादा इसके ऊपर आविष्कार हुए, इसके ऊपर दूसरे प्रोग्रामर्स ने काम किया और इसको बहुत ही यूज़फुल बना दिया। अब इसको यूज़फुल ये इतना हो गया है कि इसके अंदर इतने ज़्यादा फीचर्स आ गए हैं कि गिन, जितना गिनो उतना कम है। जैसे उसमें से कुछ मैंने यहाँ पर चूज करके रखे हैं, लूजली कपल्ड, जिसमें इसका मतलब ये है कि हर एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है। लेस coding हमें करने की जरूरत पड़ती है। डोंट रिपीट योरसेल्फ, जिसको हम बोलते हैं ड्राई। इसका मतलब होता है कि अगर हमने एक बार कोड कर लिया तो उसी को हम बार बार कॉल करते रहेंगे, उसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद अब आता है फास्ट डेवलपमेंट, जैसे हमने पहले बताया रैपिड डेवलपमेंट, फास्ट डेवलपमेंट, उसके बाद clean design, versatile and secure. Secure तो बहुत है बिकॉज इसके अंदर इनबिल्ट फीचर्स ऐसे हैं कि इसको सिक्योर बनाते हैं। उसके बाद अब देखते हैं कि how popular is Django, Django कितना पॉपुलर है, क्या ये सीखने लायक है कि नहीं है। तो अगर हम इसका GitHub रेपोजिटरी और GitHub के प्रोजेक्ट देखें या स्टैक ओवरफ्लो में डेली क्वेश्चंस देखें तो उससे पता चलता है कि ये डेली थाउजेंड्स ऑफ क्वेश्चंस उसके वहाँ पर पूछे जाते हैं, डेली हंड्रेड्स ऑफ projects वहाँ पर अपलोड होते हैं। तो हाँ, ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और बहुत ही ज़्यादा डेवलपर्स इसको यूज़ करते हैं। तो अब उसके बाद हम देखते हैं वाई Django. जब मार्केट में इतने सारे फ्रेमवर्क्स, python के इतने सारे फ्रेमवर्क्स हैं, जैसे वेब टू पाई हो गया, फ्लास्क हो गया, उसके बाद आता है चेरी पाई हो गया, टर्बो गियर्स, python के ही फ्रेमवर्क्स हैं, तो सिर्फ Django क्यों? और Django के साथ सिर्फ, चलिए python हटाइए, अब हम बात करते हैं नोड। नोड जो मार्केट में बहुत ज़्यादा चल रहा है, उसके, उसको छोड़ के वाई Django। तो जैसे हमने पीछे इसके फीचर्स देखे तो वो तो फीचर्स हैं ही इसके, जैसे नीचे यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है fast, fully loaded, secure, versatile, scalable. And with Django we can take web application from concept to launch in a matter of hours, कि हम बहुत ही बढ़िया वेबसाइट कुछ ही घंटों में बना सकते हैं। अब उसके बाद हम देखते हैं ओवरव्यू ऑफ Django. तो अब Django के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। तो Django जो होता है एमवीटी के ऊपर काम करता है। जो दूसरे फ्रेमवर्क्स हैं या जो दूसरे programming लैंग्वेज है जो वेबसाइट डेवलपमेंट के लिए काम आते हैं, जैसे ए एस पी नेट, वो एमवीसी के ऊपर काम करता है। एमवीसी का मतलब होता है मॉडल व्यू कंट्रोलर, एंड जो Django होता है वो एमवीटी के ऊपर काम करता है, model view templates. Model view templates का मतलब क्या है? मॉडल व्यू टेम्पलेट की एक मॉडल है जो डाटाबेस से कनेक्ट करता है और एक व्यू है। व्यू क्या कर, करता है इसमें, जो मॉडल व्यू टेम्पलेट में जो व्यू है वो सभी को कंट्रोल करता है। डैट मीन्स जो डाटाबेस से आ रहा है वो और जो front-end से आ रहा है वो, उसको कनेक्ट करता है। ये backend की तरह काम करता है व्यू, और जो टेम्पलेट है वो front-end है। अगर इन केस ऑफ एमवीसी की तरफ देखें तो एमवीसी मॉडल वही होगा, मॉडल वही होगा जो हमने एमवीटी में देखा। एमवीटी में क्या देखा हमने? मॉडल जो backend के साथ कनेक्ट करता है, उसमें जो व्यू है, इसके व्यू से वो थोड़ा डिफिकल्ट है। उसके व्यू का मतलब है front-end और उसके व्यू का मतलब इसमें टेम्पलेट आ जाता है। जो Django में जो टी टेम्पलेट है उसका सेम अगर हम देखें तो एमवीसी में वी आता है, व्यू एंड टेम्पलेट दोनों सेम। एंड अगर हम सी की बात करें तो कंट्रोलर, और जो एमवीसी का कंट्रोलर है सी है, जो एमवीसी का सी है वो मॉडल व्यू टेम्पलेट में वी के इक्वल है। डैट मीन्स जो उसके backend की तरह काम करता है, उसके front-end को और डाटाबेस को ज्वाइन करता है। तो अब अगर हम देखें एमवीसी होता क्या है, तो model view controller is an architectural pattern that separates an application into three main logical components. जैसे मैंने बात किया, तीन मेन लॉजिकल कंपोनेंट्स में डिवाइड करता है, मॉडल, व्यू एंड कंट्रोलर। ठीक है, मॉडल क्या करता है? तो each of this components are built handle specific development aspect of the application. MVC is one of the most frequently used industry standard web development framework. तो जो MVC होता है ये industry standard web development framework है। अगर हम देखें model component corresponds to the all data related logic that the user works with. This can represent the either the data is transferred between the view and the controller components or any other business logic related data. That means ये वही है जो डाटा के ऊपर हम इसके साथ खेल खेलते हैं, डाटा के साथ खेलते हैं। जैसे में हम डाटा बेस के साथ काम करते हैं तो वो होता है मॉडल। एग्जाम्पल की तरह देखें तो आप ये एग्जाम्पल पढ़ सकते हो। तो customer object will retrieve the customer information from database. जो कस्टमर है उसने डाटाबेस, कस्टमर ऑब्जेक्ट है वो क्या करेगा, वो डाटाबेस से कस्टमर के रिलेटेड डाटा निकालेगा, मैनिपुलेट करेगा, फिर उसको अपडेट कर देगा। तो ये मॉडल है। अब व्यू क्या करता है, the view component is use for the all the UI logic of the application. जैसे मैंने पहले बताया कि सभी जितने भी front-end के लिए वो व्यू का काम करेगा, तो वही है view component is used for all the UI logic of the application. Example, the customer view will include all the UI components such as text, boxes, drop downs, etc. अगर हम कंट्रोलर की बात करें तो controller act as interface between model and view components. तो जो कंट्रोलर है वो क्या करता है, act as interface between model and view components. कि जैसे मैंने पहले बताया आपको, ये मॉडल एंड व्यू कंपोनेंट को front-end और बैक डाटाबेस को साथ में लाता है और दोनों को कंबाइन करता है। जैसे डाटाबेस से फेच करके वैल्यू front-end में देनी, front-end से वैल्यू लेकर उसको डाटाबेस में डाल देना, तो ये होता है कंट्रोलर का काम, ठीक है। जैसे अगर आप एग्जांपल देखें, the customer controller will handle all the interaction and input from you customer view and update the data using the customer model. तो ये वही है, front-end को backend के साथ, front-end को डाटाबेस के साथ जोड़ता है। तो मेनली कंट्रोलर जो होता है backend का मेन कॉन्सेप्ट है ये। तो अगर हम एमवीसी फ्लो का एमवीसी का फ्लो चार्ट देखें तो ये ब्राउज़र है, ब्राउज़र में हमारे पास रिस्पॉन्स है, उसको कंट्रोलर के पास गया, कंट्रोलर ने उसको व्यू मॉडल पे डाला, मॉडल ने फिर उसको व्यू पे डाला, एंड then हमारे पास क्या आया, आउटपुट आया, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि Django MVC MVT पैटर्न, तो जो एमवीटी है क्या करता है, ये एमवीसी से थोड़ा अलग है, बिकॉज जो उसका सी है वो इसमें व्यू हो जाता है और जो उसका व्यू है उसमें आके टेम्पलेट हो जाता है। वही इसका डिफरेंस है, ज़्यादा इसमें कोई और डिफरेंस है नहीं। व्यू जो होता है Django के टी के इक्वल है एंड जो सी है कंट्रोलर है वो इक्वल्स टू व्यू के इक्वल है। तो बस यही डिफरेंस है, ज़्यादा कुछ और डिफरेंस है नहीं। अब एक मेन क्वेश्चन आता है Django versus Node JS versus A S P dot net. तो अपनी चॉइस है, तीनों हाई लेवल लैंग्वेज है, तीनों में से किसी का भी एक यूज़ करके आप एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना सकते हैं जो बहुत सारे यूज़र्स को हैंडल करे, जो बहुत सारे प्रोग्राम्स को टैकल कर सके, जो बहुत सारे रिक्वेस्ट को एक साथ ही टैकल कर सके। तो वो Django कैपेबल है, नोड जेएस कैपेबल है and A S P dot net capable है। तो यहाँ पर कुछ पॉइंट है, आप वीडियो पॉज करके आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं what we learn in this tutorial. अब हम इस tutorial में देखेंगे क्या, तो इस tutorial में हम देखेंगे what is virtual environment, how to use it. अब वर्चुअल एनवायरनमेंट क्या है और इसको कैसे हम यूज करेंगे, ठीक है। अब XAMPP क्या है, उसके बाद हम देखेंगे MySQL क्या है, how to deploy project on Heroku. Heroku के ऊपर हम अपना प्रोजेक्ट इसको डिप्लॉय करेंगे, फिर Git and GitHub देखेंगे साथ साथ में, और हम कुछ लोकल रेपोजिटरी में चेंज करेंगे, फिर उसको माइग्रेट करेंगे, पुश करेंगे किसमें, उसको हम पुश करेंगे Git एंड Heroku में। तो वो भी हम देखेंगे कैसे करेंगे, और साथ में हम देखेंगे अपने डाटाबेस का बैकअप कैसे लेना है, सब कुछ हम देखेंगे। यहाँ पर एक पॉइंट मिसिंग है जो जिसको मैं डाल देता हूँ, बैकअप, ठीक है। एंड उसके बाद हम देखेंगे how to use different website to load media files. अगर हम हेरोकू की बात करें तो ये क्या करता है, ये मीडिया फाइल्स को अलो नहीं करता है, ठीक है। तो उसके बाद हम मीडिया फाइल्स को कैसे उसके ऊपर हम सर्व करवा सकते हैं, तो ये सब हम देखेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, जहां पर हम देखेंगे installation of Django and virtual environment, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।